देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।
पंजाब नेशनल बैंक ने वित्त वर्ष 2018 और 2019 के तृतीय माही में अभूतपूर्व परिणाम जारी कर आर्थिक जगत में हलचल सी मचा दी। बैंक ने अपना लाभ चालू वर्ष में सात दशमलव एक दो प्रतिशत की वृद्धि दर्ज करते हुए दो सौ छियालीस दशमलव पांच एक का शुद्ध लाभ अर्जित किया है। वहीं बैंक की अंचल प्रबंधक विभा आयरन से खास बातचीत की हमारे संवाददाता सुनील सुशील शर्मा ने।
नमस्कार, 12 अप्रैल अठारह यानी बैसाखी के दिन शुरू हुए पंजाब नेशनल बैंक अपना 125वां साल मनाने जा रहा है और इस जश्न के मौके पर पंजाब नेशनल बैंक क्या करने जा रहा है, किस प्रकार से अभी तक का उनका सफर रहा, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अंचल प्रबंधक विभा एरन।
नमस्कार।
विभा जी, 125 साल के बैंक के सफर की बात हम बाद में करेंगे, पहले हम जानना चाहेंगे कि आप एकमात्र जोनल हेड हैं जो कि महिला हैं, आपका सफर यहां तक का कैसा रहा?
हम्म। ओके सुनील जी, अ, मुझे भी बैंक में बहुत समय हुआ है और मेरा सफ़र, मेरी जो जर्नी रही है बैंक के अंदर बहुत ही फुलफिलिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग रही है और मैंने कभी इसको जॉब की तरह लिया नहीं। मैंने इसे हमेशा एक मेरे लिए you know what they से कि when you like something it grows on you, तो ऐसे ही बैंकिंग भी मेरे एक तरह से बहुत मैंने पसंद से काम किया, बहुत मेरे पैशन से काम किया, तो मेरा सफ़र बहुत मज़ेदार रहा। और इसमें ये भी बात है कि ये बैंक इतना कल्चर्ड बैंक है कि इसमें हमें, मुझे बहुत अवसर दिए जानने के, सीखने के, अपने आप को ग्रूम करने के लिए। और मैं ये समझती हूँ कि बैंकिंग में केवल एक व्यवसाय के रूप में ही नहीं बल्कि एक माध्यम है बहुत से लोगों तक रीच करने का। और सेवा के क्षेत्र से जुड़े होने के नाते बहुत ही उसमें सेटिस्फाइंग फील होता है। At the end of the day आप कोई अच्छा काम करते हैं, अच्छी सेवा प्रदान करते हैं छोटे रूप में, और या जब अब जैसे जोनल हेड बहुत बड़ा लेवल है तो इस लेवल पे भी आप बहुत टाइम बहुत लोगों की ऐसी सेवा करते हैं जो आपको अच्छा लगता है। At the end of the day you feel fulfilled, you feel happy, you feel you know validated. तो I think मेरा सफ़र बहुत अच्छा रहा और मुझे इस बैंक ने बहुत कुछ दिया। इस बैंक के साथ मेरी बहुत भावनाएं हैं और उस भावनाओं में मुझे ऐसा लगता है कि बैंक को मैंने एक तरह अपना सब कुछ ही मेरे लिए बैंक हुआ।
हालांकि इस पोस्ट पे भी आपको बहुत सारे चैलेंजेस हैं, पर क्योंकि ट्रांसफरेबल जॉब में एक महिला के लिए बहुत समस्या होती है, आप यूपी रह के आई हैं, गुजरात रह के आई हैं, महाराष्ट्र रह के आई हैं और अब राजस्थान में हैं, कैसे मैनेज किया है सब कुछ?
हम्म। हम्म। आपका बहुत प्रश्न बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है किसी भी महिला से ऐसा पूछना, क्योंकि जब हम यंग होते हैं करियर में तब हमारी फैमिली है, छोटे बच्चे होते हैं, वो सब मैनेज करना काफ़ी चैलेंजिंग होता है। लेकिन परिवार एक ऐसी इकाई है जो एक दूसरे के साथ जुड़ के ही वो कहीं ना कहीं पहुंचते हैं। तो मेरे भी सफ़र में मेरी जो मेरा अपना परिवार, जो मेरे पेरेंट्स, मेरे ब्रदर सिस्टर्स, उनका बहुत सपोर्ट मिला। फिर शादी के बाद जैसे मेरे हस्बैंड, उन्होंने बहुत ही मुझे सपोर्ट दिया, बहुत उन्होंने मुझे एनकरेज करा कि जिससे मैं मेरे जो लेवल है, पोटेंशियल है, वो रीच कर सकूं। तो मुझे ये है कि मैं मैनेज कर पाई बिकॉज मुझे बहुत हर प्रकार का एक मानसिक, आप फिजिकली बहुत सारे काम कर सकते हैं, लेकिन मानसिक जो स्ट्रेंथ चाहिए, जिसे कहते हैं मानसिक बल, आत्मबल, वो जो आता है वो एक इंट्रिंसिक होता है। और फैसिलिटीज और no facilities, mental makeup is what makes you a person. तो I think I am very blessed to have a very good family, very good support right from childhood to this level after marriage, and my in-laws, everyone you know gave me this strength and they feel very happy that हम कुछ करके ज़िंदगी में आगे आए। तो I feel कि उन सबको मेरे लिए बहुत बहुत मेरा तरफ से उनको श्रेय है।
125 साल का पंजाब नेशनल बैंक किस तरह से रहा? पंजाब नेशनल बैंक का सफ़र, बहुत सारे बीच में नए बैंक्स आए, बहुत सारा कंपटीशन आया, बहुत सारे चैलेंजेस आए, कैसा रहा ये सफ़र?
भी एक बात बहुत वैलिडेटेड है। अभी मैं if I look back at my journey, जब हमने स्टार्ट किया बैंक में काम करना, तब वो बहुत ही एक स्टैटिक सा एनवायरनमेंट में हम लोग काम करते थे। और जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि किस तरह से पब्लिक सेक्टर बैंक थोड़े पुराने स्टाइल से हम काम करते थे, लेकिन इस बीच में जैसे जैसे नए चैलेंजेस आए, दूसरे बैंक्स आए और अर्थव्यवस्था का विकास हुआ और बैंकिंग की नीड्स बढ़ी आम जनता की, तो उस हिसाब से बैंक ने भी अपने आप को बहुत मोल्ड किया, बहुत मॉडिफाई करा, बहुत रिफॉर्म किया और आगे आगे आके हमने उन चीज़ों को किया। और इसमें आप देखिए राष्ट्र निर्माण में सबसे ज़्यादा पब्लिक सेक्टर बैंक्स का योगदान है। आज भी 70 से 75 परसेंट जो इकोनॉमी है वो हमारे जैसे राष्ट्रीयकृत बैंकों से जुड़ी हुई है। और उसमें बैंकों के इस जर्नी में बैंकों ने भी खुद को अपने आप को बहुत संवारा है और हमारे बैंक ने तो अपने आप को बहुत ही निखारा है। इसलिए इस जर्नी में बैंक को बहुत जो चैलेंजेस मिले, उन चैलेंजेस से उनको कुछ अच्छा करने का अवसर मिला।
जिस तरह से अभी आपके सामने चैलेंजेस थे, वो चैलेंजेस आगे बढ़ने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारी एनबीएफसीज हैं जो कि बैंकिंग का लाइसेंस मांग रही है, बहुत सारे स्मॉल फाइनेंस बैंक आ रहे हैं, तो उसके लिए भविष्य के लिए आप लोगों ने क्या रणनीति तैयार की है?
सुनील जी, इसमें ऐसा है कि हमारा देश बहुत बड़ा है और आज भी बहुत सारे ऐसा सेक्टर है जो अभी भी अनबैंक्ड है।
जी।
तो जनधन की वजह से काफ़ी हम लोग रीच आउट करे हैं मासेस को और उनका समावेश हुआ है मुख्य धारा में। तो इसलिए इतने बड़े देश में सबके लिए बहुत जगह है करने के लिए काम, सबके पास अपना अपना एक निश एरिया है। तो पब्लिक सेक्टर बैंक की जहाँ तक बात करेंगे तो पब्लिक सेक्टर बैंक के पास अभी भी बहुत कुछ करने के लिए है। और जो हमारे एक एक हमारी लीगेसी है, जो हमारा एक इनहेरिटेंस है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी साख रखता है। और अब समय के साथ जैसे हमने अपने आप को परिवर्तित किया है, नए समय के हिसाब से डिजिटल हमारा आज का बहुत बड़ा फोकस है बैंकों का। और जिस तरह राष्ट्र की नीतियाँ, अपने गवर्नमेंट की जो नीतियाँ हैं, उसके चलते भी हमने अपने आप को नई धारा में जोड़ा है। तो मैं समझती हूँ औरों के आने से भी, कंपटीशन आने से भी हम अपने आप को और बेहतर ही बनाएँगे। और जब हम अपने आप को बेहतर उत्पाद अपने ग्राहकों को देंगे और विद स्माइल देंगे तो I am sure हमारा जो एक मास बैंकिंग का जो हमारा एक रूप है वो कंटिन्यू रहेगा और वो बढ़ेगा और निखरेगा।
नए प्रोडक्ट्स के बारे में बताना चाहेंगी जो आगे के भविष्य में?
हाँ बिल्कुल। 125वीं सालगिरह में हमने 26 जनवरी से इसे सवा साल को एक बहुत ही विशेष साल के रूप में बनाने के हिसाब से हमने काम शुरू किया है। और इसलिए क्योंकि हमारा जो बैंक है उसका जो प्रारंभ हुआ कहीं ना कहीं स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ा था, तो उसको खास सेलिब्रेट करने के लिए हमने अपने सैनिक भाई को भाइयों के लिए, डिफेंस के अपने पर्सनल के लिए, सभी आर्म फोर्सेस के लिए हम लोग एक बहुत नई स्कीम लाए हैं, उसका नाम है रक्षक प्लस।
जी।
उस स्कीम के अंतर्गत हमारे जितने भी सैनिक भाई हैं, चाहे वो रिटायर्ड हैं, पेंशनर्स हैं, या अभी सेवा में हैं या ट्रेनीज हैं, उन सब के लिए विशेष रूप से इंश्योरेंस की 30 लाख तक का उसमें इंश्योरेंस है एक्सीडेंट के लिए, और एयर वगैरह के एक्सीडेंट के लिए 1 करोड़ तक का इंश्योरेंस है, जो इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा जो रिटेल की स्कीम्स हैं उसमें भी उनके लिए विशेष रेट ऑफ इंटरेस्ट हैं, उनके लिए डिपॉजिट में भी विशेष रेट ऑफ इंटरेस्ट है, न केवल उनके लिए बल्कि उनकी फैमिली के लिए भी हैं। इवन लॉकर रेंट वगैरह में सब चीज़ों में उनके लिए बहुत विशेष छूट हमने दे रहे हैं, क्योंकि वो हमारे आ, हमारी एक जो मेन सोच है इस बैंक की उससे जुड़े हुए हैं। और हम चाहते हैं कि वो जो राष्ट्र के प्रहरी हैं, हमारे देश की सीमाओं की सुरक्षा करते हैं, उनके लिए खास तोहफे के रूप में ये स्कीम हम ला रहे हैं। उसके अलावा अभी डिफरेंट सेक्टर्स के लिए हमने डिफरेंट जमाएं बनाई हैं स्कीम्स। अभी लेटेस्ट हमने लॉन्च करी है, तीन स्कीम्स लॉन्च करी हैं, 111 दिन, 222 डेज एंड 333 डेज। इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट का विशेष लाभ है और ये वैरायटी है, तो इसलिए लोगों को उसमें फ़ायदा भी होता है। इसके अलावा सुगम जैसी स्कीम है जिसमें इनबिल्ट ओडी फैसिलिटी है, आपको अपनी एफडी ब्रेक नहीं करनी पड़ती है। इसके अलावा जो रिटेल की स्कीम्स हैं उसमें भी आजकल प्रोसेसिंग और ये अपफ्रंट वगैरह हम सब माफ़ी दे रहे हैं। अदर देन that government की स्कीम जो है हमारी, जो गाँव के लिए, जो सेमी सेमी अर्बन एरियाज़ के लिए हैं, उस सब में भी हमारा बहुत नई नई स्कीम्स हम लाए हैं। एक और इंटरेस्टिंग स्कीम की मैं बात करूँ तो ये 59 डॉट कॉम का नाम शायद आप लोगों ने सुना होगा, तो वो उसमें भी हम लोग मेन, हम लोग उसके इनिशिएटर हैं, उसको हमने स्टार्ट किया है। और उसमें पोर्टल पे जाके ही जो भी लोग उसमें लोन लेना चाहते हैं तो वो अगर अपना केवाईसी डालते हैं, पैन कार्ड वगैरह डालते हैं, तो सिस्टम से अपने आप ही उनका सारा डेटा, उनकी सिबिल, उनकी बैलेंस शीट, उनकी हिस्ट्री, सब कुछ आ जाएगा। तो एक प्रकार से वो पूरा वैलिडेटेड डेटा बैंक को ऑनलाइन पोर्टल पे आ जाता है, जिसको हमें अगले पंद्रह दिन के अंदर उसे डिस्पोज ऑफ करना है। तो उस बीच में उसके डॉक्यूमेंट्स लेना, ड्यू डिलीजेंस करना, विजिट करना, मतलब इतना टर्न अराउंड टाइम फास्ट है उसमें, और इतनी उसकी आ, एक तरह उसकी वैलिडिटी है उस डॉक्यूमेंट की कि उससे लोगों के लिए ऋण लेना भी बहुत सरल होगा। अदर देन that हमने डिजिटल स्पेस में बहुत काम किया है। अभी हमने एक नया अपना ऐप बनाया है, उसका नाम है पी एन बी वन। तो उसके अंदर ऐप में सारे फैसिलिटीज अंडर वन रूफ है। आपको जगह जगह के ऐप चाहिए ही नहीं, खाली एक ही ऐप के अंदर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, आपके सारे अकाउंट्स की डिटेल, आपका आ, कोई ट्रांसफ़र आपको करना है, विद इन द बैंक करना है, आउटसाइड द बैंक करना है, everything is under one app and that app आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं within few seconds and it is very effective. तो ये सब बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं ऐसे तो, but these are couple of new things which are you know of relevance as of now.
Vibha ji, bank मतलब ट्रस्ट। पिछले कुछ दिनों में जो हो रहा है, आपने भी सुना, हमने भी सुना, क्या आपको नहीं लगता उससे एक आम आदमी का ट्रस्ट बैंक्स पर कम हुआ है?
ऐसा मुझे नहीं लगता, क्योंकि मैं पर्सनली मैं अपने बैंक के विषय में कहूँ तो हमारा जो आज भी व्यवसाय है और वो एक्चुअली बढ़ा है, हमारा साढ़े दस लाख करोड़ का व्यवसाय है और हमारे पास ग्राहक भी निरंतर बढ़ रहे हैं।
जी।
इस समय भी हमारे पास दस करोड़ ग्राहक हैं, तो उन ग्राहकों का विश्वास है बैंक के अंदर और ग्राहक ही हमारी पूंजी है।
जी।
इतनी क्राइसिस के टाइम में भी हमारे ग्राहकों ने हमारे साथ वो खड़े रहे हैं और हमारा ऐसा कोई हमें प्रॉब्लम ऐसी नहीं लगी। एक बार को लोगों को झटका जरूर लगा, लेकिन बैंक की एक विशेष साख है, सवा सौ साल का व्यवसाय है और इतने वफादार हमारे ग्राहक हैं और हमारी बैंक की नीति और नीयत में भी कोई फर्क नहीं है, तो इसलिए हमारे ग्राहक हमारे साथ पूरी तरह जुड़े हुए हैं और उनके विश्वास में कोई ऐसी कमी नहीं
विभा जी, एक और सवाल, कर्ज माफी,
है।
क्या आपको नहीं लगता इससे क्रेडिट डिसिप्लिन खराब होता है?
कर्ज माफी के बारे में मेरा बस इतना ही सोचना है कि जो ग्राहक समय पर पैसा देते हैं, ईमानदारी से अपना कर्ज चुकाते हैं और उनको जरूर तकलीफ होती है, और इसके लिए कुछ ऐसी व्यवस्था हो जिससे आ, मतलब जो ईमानदार ग्राहक है उनको कष्ट ना हो। मैं समझती हूँ कि उसके विषय में और कुछ नहीं कहा जा सकता। कई और भी कारण है, इकोनॉमी से रिलेटेड कारण है। कई जगह कई बार ऐसा नेचुरल कैलेमिटीज़ होती हैं कि हमें उस क्षेत्र के लोगों को कहीं ना कहीं सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो सरकार का अपना सोचना एक अपनी जगह ठीक हो सकता है, लेकिन ईमानदार ग्राहकों के लिए ये ज़रूरी है कि उन्हें ऐसा ना फील हो, चीटेड फील ना हो।
विभा जी, आपने बताया कि आपने जवानों के लिए जो सरहद पे काम कर रहे हैं उनके लिए कुछ विशेष उत्पाद आपने तैयार किए हैं। बैसाखी के दिन शुरू हुए इस बैंक के लिए किसानों के लिए क्या कुछ खास करने जा रहे हैं?
एग्रीकल्चर तो हमारे देश की बैकबोन है और किसान भाई तो हमारे लिए सर्दी में गर्मी में हर वक्त पसीना बहा के इतना कृषि उत्पाद करते हैं जिसकी वजह से पूरा देश चलता है। उनके लिए बैंक के पास बहुत स्कीम्स हैं और न केवल केसीसी बल्कि बहुत सारी वेलफेयर की भी स्कीम्स हैं। जैसे वेलफेयर के तरफ अगर हम बात करें तो पंजाब नेशनल बैंक की खुद की राजस्थान के अंदर कई सारी आरसेटी चलती हैं जिसमें कि हम कृषकों को, बच्चों को और गांव के लोगों को कई तरह के प्रशिक्षण देते हैं जो बिल्कुल मुफ्त में होते हैं। जैसे कंप्यूटर के कई कोर्सेज चलते हैं वहाँ पर छः महीने के, साल भर के, और उसके अलावा सिलाई, कढ़ाई, बुनाई और सॉयल टेस्टिंग, ऐसे बहुत सारे काम वहाँ पर होते हैं जिसमें कोई भी बच्चा अपने आप को रजिस्टर करके स्किल गेन कर सकता है। और उसके बाद हम कोशिश भी करते हैं कि उनको अगर वो कुछ और व्यवसाय करना चाहते हैं, जैसे प्लम्बिंग वगैरह के भी कई कोर्सेज वहाँ सिखाए जाते हैं, तो वो सीख के वो किसी तरह से अपने लिए सेल्फ मेड बन सकें और वो कोई काम कर सकें। उनको किस तरह से हम कई बार वो चाहते हैं तो उनको लोन वगैरह भी देके उनको बिजनेस और व्यवसाय मिल सके, ऐसी हमारी कोशिश होती है। तो ये एक विशेष प्रयास है जिसमें कि हम कृषकों को बहुत प्रकार से मदद करते हैं।
विभा जी, एक असिस्टेंट के तौर पर अपने करियर की शुरुआत करने के बाद आप जोनल हेड के पद तक पहुंची हैं। क्या कहना चाहेंगे उन वर्किंग वुमेन्स को जो कि इस समय पर काम कर रही हैं?
मेरे साथ में बहुत सारी यंग लड़के लड़कियां होते हैं, बच्चे जैसे ही लगते हैं वो हमको, तो उनको मैं कई बार परेशान देखती हूँ क्योंकि वर्क लाइफ बैलेंस करना थोड़ा मुश्किल तो होता ही है किसी भी वर्किंग वुमेन के लिए और हमारे परिवेश में विशेष रूप से। पर फिर भी मैं उनको हमेशा ये कहती हूँ कि आपको फोकस होके काम करना चाहिए और आपको काम को एंजॉय करना चाहिए। जब आप काम एंजॉय करते हैं तो आपको कोई भी चीज़ भारी नहीं लगती और बड़े स्मूथली आप अपनी चीज़ें सब मैनेज कर सकते हैं। तो मेरा तो अभी भी वर्किंग वुमेन हमारे देश में तो बहुत अब बहुत सारी लेडीज़ इतना अच्छा काम करती हैं और केवल बाहर काम करना ही काफ़ी नहीं, मैंने तो अपने परिवारों में भी अपने पेरेंट्स को, अपनी मदर को, अपनी मदर इन लॉ को बहुत परिवार को संभालते हुए देखा है। तो नारी शक्ति किसी तरह भी कम नहीं है, चाहे घर में रहें या बाहर। और अगर बाहर रहते हैं तो उनकी दोहरी जिम्मेदारी में वो इसे बखूबी निभा सकती हैं। उनकी आंतरिक जो क्षमता, शक्ति और साहस होता है, आत्मबल होता है, वो उन्हें बहुत बखूबी वो उसे निभा सकती हैं। सिर्फ उनको थोड़ा सा धैर्य रखने की ज़रूरत है और काम को एंजॉय करने की ज़रूरत है।
Thank you.
तो ये थी एक मुलाकात विभा आर्यन के साथ, जिन्होंने बताया कि क्यों है पंजाब नेशनल बैंक बड़े देश का बड़ा बैंक।